हेलो आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल में आज जो मैं आपके लिए वीडियो कंटेट लाएब वो है वोड़ा फोन आइडिया शेर लेटेस न्यूज स्टॉक टू बाइनौ कल के दिम पर आपने देखा था वोड़ा फोन का एक सिस्को की साथ 5G के वोड़ा फोन का जो बुलिश मोड है वो आने वाले दिनों में भी कंटिन्यू रहेगा बैक टू बैक जैसे टीटेमल में कुछ ना कुछ नुज आते हुए वैसे ही वोड़ा फोन में हम पिछले 15 दिन से देख रहे है कुछ ना कुछ नुज नुज आ रहा है जिसके चलते वे जो साड़े 8 रुपे से वोड़ा फोन का जो राली की शुरुवात हुई थी इस समय भी कंसिस्टनली कंसॉलिडेशन लेवल चल रहा है का वोड़ा फोन का अरौंड 10 रुपीज के आसपास जैसे ये 10 रुपी 70 पैसा 10 रुपी 80 पैसे के लेवल को ब्रेक आउट करता है ये स्टॉक का जो नेक्स लेवल होगा वो करीबन साड़े 12 रुपे के आसपास होगा तो बहुत ही अट्राक्टिव मोड बे इस स्टॉक आ चुका और बैक टू बैक कुछ ना कुछ निउस के चलते हुए इसका जो बुल रहने वो आगे भी कंटीनू रहने वाला है तो वी यह रेजिस्टंस के आसपास कंसलिडेशन कर रहा है उसके चलते हुए यहां पे सेफ लेवल है जहां पे आप और पोजिशन स्टॉक में आड कर सकते हैं तो वीडियो को एंड तक जरू देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरू लाइक करना वीडियो क पोजिए पानेजर, मूचल फंद मैनेजर, SIP मैनेजर, अडवाजरी प्रडॉक्स से काफी सारे हमारे कंपनी के और हमारी कंपनी पॉर्ट्फोलिय मैनेजमेंट सर्विसिस भी प्रोवाइड करते हैं क्लायंट्स के लिए तो चली सबसे पहले वीडियो का एक ओर वीडियो वोड़ा फोन आइडिया के शुरुज चैनलए यानी वड़ा फोन आइडिया और सिस्को पार्टनर टू बूस्ट नेट्वर्क capacity यानि Vodafone idea और Cisco ने यहां पर के सकते हैं merge होके यहां पर जो network capacity उसको बढ़ाने के लिए साथ ही में 5G को कैसे और आगे लाया जाए Vodafone की तरफ से उसके लिए भी Cisco के लिए आपर साथ में partnership की है Vodafone idea and Cisco have also kept 5G in mind BI will be taking the help of Cisco in automating its network support to its 4G services but also will also look the 5G use cases that might develop in the future इस समय 4G के कैसे में जो partnership का point है वो 4G के Cisco 4G services के related लेकिन future में इसके 5G में convert के आजा सकता है Vodafone idea have just announced its partnership with Cisco for boosting its 4G networks the third largest telecom operator of India. VI will be using equipment from Cisco to boost its network capacity. It is worth noting that VI has already has an impressive network capacity because of the reframing of 3G spectrum to 4G now with the added capacity where VI users will be able to connect to internet and use data faster Cisco की तरफ से equipment की लिए जाएंगे जिससे उनके network capacity है या फिर जो speed है specifically data का वो बढ़ जाएगा और 3G spectrum को अलड़ी 4G convert किया जाएगा लेकिन उसके साथ अगर Cisco के equipment support करेंगे तो जो data transfer का जो speed है इंटरनेट का जो speed है Vodafone users के लिए वो और भी बैतर हो जाएगा और इसे future में 5G के लिए भी use किया जाएगा यानि सिर्फ 4G services को related इस समय यह partnership की नहीं गई है इसे 5G में भी convert किया जाएगा आगे अगर देखे Vodafone idea and Cisco 他 mentioned Barnwater was also looking at 5G good have an idea and Cisco has also 57 mind V i will be taking the help of Cisco in automating its network network support to 4G something better but will also look at the 5G use cases that might develop in the future this will ensure that the every customer enterprise and detail gets the best quality voice calling and data experience from the network of wateruba from idea Cisco and V car building cost efficient network with architecture that will drive the Telco to the market at a greater speed where 4G and 5G along with internet of things is concerned यानि 4G, 5G चे रिलेटेड जितने भी प्रोड़क्स से वोड़ाफोन के सभी में सिस्कों के help लेके यहाँ पे उसे और बेतर करने की बात की जा रही है और future में वो होगा क्योंकि अल्रड़ी यह partnership हो चुका है उसके पहले अगर जो पिछले आपके आफ्टे का न्यूस था वो था वोड़ाफोन साइनस और न्यूफ फाईजी कॉंट्राक्स विद एरिक संसु strengthen core networks यह यूके बेस न्यूजडा यूजडा यूके में जो वोड़ाफोन कंपनी उन्होंने एरिक संट के साथ is not only this but it will also open the doors of future innovations of two Vodafone consumers and enterprise customers in both regions. यानि clear cut दिख रहा है कि Vodafone Idea और साथी में Vodafone जितने भी worldwide जो डेलोपेंट्स कर रहे है उसका बेनिफित इंडिया में भी होगा by default. Clear cut और एक जो news आ रहा है latest जो कली आया है ये news Vodafone Idea new 4.447 plan offers 50 GB data without daily limit. ये जो plan ने specifically जियो और एटेल के पहले से ये plan था और उसके competition में Vodafone ने भी plan ये launch किया है ताकि Vodafone Ideas भी ये particular scheme का फाइदा ले सके. तो किया पे clear cut दिख रहा है कि Vodafone अपने plans को revive कर रहा है जो पिछल के एस करीबन दो मेने पहले बात आ रही थी Vodafone अपने शारे tariff rise कर सकता है लेकिन यहाँ पे tariff rise नहीं हो रहा है उल्टा competition में जो जियो में जो plans है जो एटेल में plans है वही same level के plans, वही same speed के plans वही same rate के plans Vodafone भी अब launch कर रहा है ताकि Vodafone Customers भी ऐसे speed और ऐसे plans का फाइदा ले सके. और उसके बाद अगर हम levels की बात करें specifically जैसे मैंने वीडियो की शुरुआत में का था इस समय अगर resistance पे कोई stock जब भी कोई consolidation करता है तो by default यहाँ पे Vodafone आइडिया में वही हो रहा है यहाँ पे कैसकते Vodafone आइडिया में वही हो रहा है NCLT की तरफ से उसका अप्रूवल आता है तुरण तो वहाँ पे दूसरा ट्रिकर होगा Vodafone आइडिया का और यहाँ पे clear cut दिखाए जाएगा कि जैसे ही Vodafone में कैसकते है fundraising का अप्रूवल आता है यह stock और एक bull run में चल जाएगा AC की शुरुवात की तयारी यहाँ पे इस समय consolidation में हो रही है RSI की बात के तो करीबन 58.8 के आसपास है जो नावर BOT है नावर Solution में consolidation मोड में RSI चल रहा है इस समय MFI की बात के तो 62.3 के आसपास है MACD की बात कर दो 0.3 MACD signal की बात कर दो again 0.3 ATR की बात कर दो 0.5 ADX 25.4 ROC 16.4 और ROC 125 की बात कर दो 1.0 तो यहाँ पे clear cut MACD signal RSI दोनों favor कर रहे है इस levels को और इसके चलते वह यहाँ पे आप invest कर सकते हैं जिन्होंने अल्रेडी उपर के levels में invest किया यह levels पे आप add-on भी कर सकते हैं और जिनको fresh investment करना है इस level पे आप investment कर सकते हैं 30 day SME की बात के तो करीमन 9.2 के आसपास है 50 day SME 8.9 100 day SME 9.9 जो इस समय consolidation 100 day SME के पास-पास हम constantly देख रहे हैं और 200 day SME की बात के तो 10.0 के आसपास तो 200 day SME और 100 day SME यानि small moving average यहां पे दोनों ही 9.9 और 10 के आसपास है यानि यह दोनों levels पे यह stock consolidation कर रहा है और वो कह सकते हैं यहां पे एक शुरुआ थे bull run की specifically पिछले 5 दिन के chart pattern की बात करें तो consolidation mode में ही यह stock दिख रहा है करीबन साड़े 10 तक यह stock गया था और फिर वहां से नीचे है करीबन 10 रुपया 20 पैसे पे consolidation हुआ फिर वापिस नीचे है करीबन 9 रुपया 90 पैसे पे इस समय consolidation चल रहा है constantly पिछले 5 दिन में 1 month के chart pattern की बात के दो 1.5 रुपय से stock की rally की शुरुआत हुई थी यह stock करीबन वहां पे गया था 9 रुपया 80 पैसे तक फिर वापिस 9 रुपया 80 पैसे और करीबन कह सकते 10 रुपया 20 पैसे की बीच में काफी सारा consolidation हुआ फिर वापिस एक bull run की तरफ cash चुरुबात हुई यह stock की 10.5 तक यह stock गया और फिर से नीचे की तरफ इस समय 10 रुपय के आसपास यह consolidation कर रहा है price and volumes की बात करें तो करीबन कल के दिन पे 20 करोड का आज सुबह की बात करें करीबन आज सुबह करीबन 12 बे तक इसका जो volume था वो करीबन 20 करोड के आसपास हो चुका था और delivery percentage देखें तो करीबन 34 परसंट था 7 करोड के आसपास कल की बात करें तो करीबन 27 करोड का volume था और 11 करोड का delivery percentage delivery quantity थी उसमें से करीबन 40 परसंट का delivery था वन वीक के average की बात करें तो करीबन 41 CR का trading volume से इसका और उसमें से अगर delivery volumes देखे तो करीबन 12 crore shares के यानि almost 30% का delivery percentage है और 1 month की बात करे तो करीबन 28 crore का average है पूरे month का और उसमें से अगर delivery percentage देखे तो करीबन 8 crore का यानि almost 30% का यहाँ पे delivery percentage दिख रहा है clear cut उसके बाद NAC delivery report देखे from 1st June से लेके 10 June उसमें जो average percentage देख रहा है आपको clear का जो right hand side में आपको last column देख रहा है 37%, 30%, 27%, 26%, 35, 22, 30, 35 यानि average अगर दिखा ले पहले 10 दिन का इस June मन्त का तो average around 32-35% के बीच में आ रहा है जो decent है पूरे कैसकते है पहले माहिने के 10 दिन में और अगर 14 June से लेके 23 June का delivery percentage देखे तो 27, 33, 40, 28, 24, 25, 36, 39, 35 यानि या भी भी अगर देखे from 14 June से 11 June से लेके 23 June का delivery percentage देखे तो वो भी 35% के आसपास ही आ रहा है तो पूरे माहिने बर में करीबन 35 to 40% average delivery person वोड़ा फोन का रहा है उसके चलते clear cut देख रहा है कि याँ पे भी अच्छी कासी delivery buying हो रही है पूरे मन्त में आशा करता हूँ आज का जो वीडियो आपको पसंद आ रहेगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजेगा वीडियो को शेर कीजेगा आपके screen पे आपको मेरा mobile number मेरा email ID मेरे social media platform flash हो रहा है साथ ही में मेरा website का नाम भी flash हो रहा है आपको अपकर अपने existing portfolio में अफिर नया कोई portfolio create करना है उसके लिए कोई consultation coaching की ज़रूरत है website पे login कीजे consultation book कीजे coaching book कीजे exactly आपको आपके हर एक problem का उस consultation coaching में solution मिल जाएगा Thank you